तो मार्वल के तरफ से एक और सूपर हीरो थेटर्स में आने को तैयार है आज के इस वीडियो में बात करूँगा सांग्ची एन दे लेजंट ओफ तैन रिंक्स मूवी ट्रेलर के बारे में जो तीन सप्टेंबर को थेटर्स में रिलीज होने वाली शोकर है इसे OTT प्लैटफॉर्म पर नहीं रिलीज किया गया है इस मूवी के ओपर वर्क बहुत पहले से चल रहा था या फिर मैं कहूं बातें जो हैं वो बहुत पहले से चल रही थी तक्रीबन 2001 से इसके पर बातें चल रही थी अब वो विलन्स कोन है जब यह मूवी आएगी तभी बात करेंगे तभी पता चलेगा अब विलन्स कोन है कुछ चीजे मुझे पता है वो इस वीडियो के लास्ट में आप लोगों को बता दूँगा लेकिन उसके लिए तो वीडियो पूरी देखनी पड़ेगी और एक बात तो है यार मार्वल वालों ने 2021 अपने नाम कर लिया जो धडले से एक के बाद एक मूवी इस एक के बाद एक सिरीज जो है वो लॉंच किये जा रहे है मतलब कि रिलीज किये जा रहा है और इस मूवी के ट्रेलर को देखकर एक अलग सा experience मिला इसके अंदर जैसे fighting sequence वो बड़े जबरदस्त मुझे लगे होंगे क्यों नहीं क्योंकि इसमें martial art का use किया गया है जो काफी कमाल के लग रहे थे और VFX भी बहुत बढ़िया थे और fighting sequence के साथ साथ इसमें जो colorful जो चीजे है जो last में जब ये movie ट्रेलर खतम होता है जो last में जो चीजे दिखाएगी वो बहुत जबरदस्त थी अब मैंने इसकी थोड़ी बहुत history खंगाली तो मुझे पता चला कि भाईया शांक्ची जो है वो बहुत पुराना character है कोई नया नहीं है कि Marvel ने सोचे कि रातों रात एक नया character सोच लिया और लो भाईया उसके ओपर movie बना दी नोंने ऐसा नहीं है 1973 में इसके ओपर comics आई थी अब 1973 के बाद Marvel वालों ने इसके rights खरीदने की कोशिश किये लेकिन कुछ चीज़ें जो है वो अडचन आने लगी कुछ problems आने लगी कैर में detail में नहीं जाने वाला वो क्या थी क्या नहीं थी उससे आप लोगों को कोई exam में ताने वाला है नहीं आपके entertainment से भी related वो चीज़ें नहीं है वह यहीं कहता है कि जितने भी आस-पास के जो देश हैं वहां पर हमारे चाचा ताउ दादा दादी वह गोमने गए हुए थे तो इसलिए वह हमारा है यह उनकी जो तोट वो चलती आ रही है और यहीं इसके इंदर इसके राजा की तोट दिखाए गई गई है और जो सांग को पता चलता है कि एक्चुल में जो उसका पिता है वही खल नायक है और इसके बाद यह अपने पिता के खिलाफ लड़ना शुरू करते हैं भाप यह à में बहुत सारी चीज़े आती हैं इसको 1973 में जब लॉंच किया गया था है इसका मास्टर कुंफु नाम से भी इसको जाना जाता है जहां पर इसमें बता है कि इसकी एक भाई है मुह बोला भाई इसकी एक बहन है और भी बहुत सारे कि इसको अवेंजर के साथ कैसे कनेक्ट किया जाएगा क्योंकि जब मैंने इसके बारे में सर्च किया तो पता चला कि सांग्ची जो है इंफिनिटी वोर के दोरान मौजूद था अब वो तो मूवी आ चुकी है उसके अंदर नहीं किति तो नहीं बहुत जोड़े कई तो गंबूने दो अगर आप बता लोगों के आप क्या विचार आए इसके बारे में अगर आप क्या सोचते हैं legit ऐहां के बारे में अगर आपने कोमिक्स पढ़िएеци तो उसके बारे मी बता सकते हो तो यह बस आज के लिए इतना है रखते हैं इस वीडियो में तैंक्स वीडियो में जाहिए